सब्सक्राइब करें JK Dish Info YouTube channel को और बेल आइकन को दबाइए डीटीएच के रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
So hi guys, welcome to JK Dish Info YouTube channel. दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। और दोस्तों आज के इस वीडियो में एक बार फिर से हम बातचीत करने वाले हैं कि अगर आपके पास कोई पुराना पीसी उसका Monitor पड़ा है, यानी कि कोई इस तरह का Monitor जो सीआरटी Monitor आता है या फिर कोई एलईडी Monitor हो, एलसीडी Monitor हो, जिसको अगर आप यूज़ करना चाहें टीवी की तरह, यानी कि टीवी की तरह आप सेट टॉप बॉक्स कनेक्ट करके यूज़ करना चाहते हैं तो किस तरह से कर सकते हैं। तो वैसे तो बहुत ही सिंपल तरीका है, लेकिन यहाँ पर पहले जो हम लोग यूज़ करते थे टीवी ट्यूनर कार्ड वगैरह यूज़ करके टीवी बनाते थे Monitor को, लेकिन यहाँ पर आपको टीवी ट्यूनर की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपको 200-300 रुपये खर्चा होगा और आपका जो Monitor है वो एकदम टीवी की तरह काम करने लगेगा। ठीक है, तो सिंपल प्रोसेस है, क्या आपको करना है मैं पूरा डिटेल आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को देखते रहे। और यहाँ पर दोस्तों हम लोग जो चीज़ यूज़ कर रहे हैं वो एक छोटा सा converter ख़रीदना होगा जो कि अमेज़न से आपको आसानी से मिल जाएगा। ये होता है दोस्तों HDMI to VGA adapter. तो ये एक छोटा सा converter होता है जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पर से आप आराम से डिस्काउंट के साथ इसे खरीद सकते हैं। ठीक है, तो चलिए मैं इसे भी दिखाता हूँ आपको कि किस तरह का यह प्रोडक्ट हमें अमेज़न की तरफ से मिला है और बाकी सेटिंग क्या करना है। तो मोस्टली दोस्तों यहाँ पर इसे ख़रीदने के बाद भी काफ़ी सारे दोस्त जो है वो टीवी के साथ कनेक्ट करने में, मतलब Monitor में जो स्क्रीन है वो नहीं ला पाते, तो उसके लिए दोस्तों जो छोटा सा सेटिंग होता है वो नहीं कर पाते। तो वो किस तरह से करना है वो कंप्लीट डिटेल दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए अब टीवी की तरफ चलते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या आपको करना है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक ज़रूरत होगी छोटे से converter की, जो कि VGA to HDMI converter है, जो कि मैंने Amazon डॉट इन से मंगवाया है। आप भी अगर इसे लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक मिल जाएगी। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कि ये प्रोडक्ट कैसा है। तो HDMI to VGA adapter यहाँ पर आप लिख देख सकते हैं लिखा हुआ है, और एक कुछ इस तरह का आपको HDMI का पोर्ट और साथ में यहाँ पर फीमेल VGA का पोर्ट देखने को मिलेगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और दोस्तों ये वाला जो एडेप्टर है, अगर ये आप लगाते हैं तो आपको यहाँ पर ना तो कोई टीवी ट्यूनर, महंगे टीवी ट्यूनर की ज़रूरत है और ना ही आपको कोई ज़्यादा खर्चा करने की भी ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि ये दोस्तों आराम से यहाँ पर तो इसकी प्राइस चार सौ निन्यानवे लिखी है, लेकिन अगर आप इसे हमारे लिंक से ख़रीदते हो तो आपको लगभग दो सौ तीन सौ रुपये में ये मिल जाएगा। ठीक है, तो वो डिपेंड करता है कि अपने डिलीवरी चार्जेस वगैरह कितने आपके एरिया में लग रहे हैं। बाकी ये दो सौ तीन सौ में आपको मिल जाएगा आराम से। तो ये एक छोटा सा दोस्तों converter है जिसकी मदद से हम आराम से अपना Monitor में सेट टॉप बॉक्स को कनेक्ट कर पाएंगे। तो ये दोस्तों एक तरफ यहाँ पर होता है VGA फीमेल एडेप्टर, आप देख सकते हो यहाँ पर, और एक साइड में दोस्तों इसके हमारा जो HDMI cable होता है वो होता है, यानी कि HDMI cable हम सेट टॉप बॉक्स के अंदर लगाएंगे और एक साइड में हम लगाएंगे VGA cable, ठीक है। तो ये कनेक्शन भी बहुत ही आसान है, कोई आ, मुश्किल काम नहीं है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास एक पुराना CRT monitor पड़ा हुआ है। इसके अंदर दो पिनें लगी होती है, एक होती है एक VGA cable वाली पिन और एक होती है पावर की केबल, ये वाली पावर की केबल, ठीक है। तो ये थ्री पिन टॉप है, पावर यहाँ पर हम देंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर से सबसे पहले पावर एडेप्टर यहाँ पर से लगा लेता हूँ। तो ये 220 वोल्ट, तो यहाँ से हमारा Monitor जो है वो ऑन होता है। तो चलिए मैं इसे सबसे पहले ऑन कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर ग्रीन लाइट आ चुकी है। तो अभी ये ऑन होगा। तो ऑन होते ही दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं no signal check video cable ऐसा लिख के आ रहा है, क्योंकि अभी हमारा जो केबल है वो कहीं पर नहीं लगा है, इसीलिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि no signal check video cable. तो वीडियो केबल ये वाला है। अगर हम सीपीयू में लगाते हैं तो सीपीयू का पूरा वीडियो इसके अंदर दिखाएंगे, लेकिन हमें यहाँ पर चलाना है सेट टॉप बॉक्स, तो उसके लिए हम ये converter यूज़ कर रहे हैं जो कि है VGA to HDMI to VGA sorry. तो ये यहाँ पर से आपको सिंपली इस तरह से कनेक्ट कर लेना है। तो अब आपका जो VGA cable था वो हो गया है HDMI cable, यानी कि यहाँ पर हमारा converter लगाने से ये हो गया है अब HDMI। तो अब हम HDMI out में लगाएंगे हमारे सेट टॉप बॉक्स के अंदर। तो यहाँ पर दोस्तों मैं सेट टॉप बॉक्स यूज़ कर रहा हूँ विजोन का 8007। तो ये वाले सेट टॉप बॉक्स के अंदर HDMI out. तो मोस्टली अभी जितने भी M P G four set top box है सभी के अंदर HDMI out का पोर्ट मिल ही जाता है। अगर आप HDMI port नहीं मिल रहा है तो आप VGA में लगाने के लिए आप VGA to AV वाला जो ऑप्शन आता है वो भी आप यहाँ पर से यूज़ कर सकते हैं। तो वो converter भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर मैंने HDMI port में लगा दिया, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो अभी जो सेट टॉप बॉक्स का मेनू या फिर कोई भी पिक्चर नहीं आ रहा है। यहाँ पर बोल रहा है कि सेट रिजोल्यूशन लोअर और सेट Monitor यूज़र गाइड, यानी कि Monitor की यूज़र गाइड देखे या फिर अपना जो रिजोल्यूशन है वो लोअर या फिर इस तरह से सिलेक्ट करें। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने सेट टॉप बॉक्स को किसी और जो अपने चालू टीवी है उसके अंदर आपको इसे कनेक्ट कर लेना है और सेटिंग में एक छोटा सा सेटिंग कर लेना है जो कि आपको कुछ इस तरह से मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लास्ट में जाके ए बी सेटिंग है। तो ये अलग-अलग बॉक्स में दोस्तों अलग-अलग नाम से मेनू आ सकता है। ऑडियो वीडियो सेटिंग बोलते हैं, ए बी सेटिंग बोलते हैं, ओ एस डी सेटिंग बोल सकते हैं इसको। तो यहाँ पर आपको फाइंड करना है वीडियो रिजोल्यूशन। तो वीडियो रिजोल्यूशन आप देख सकते हैं अभी 1080 पिक्सल है। तो यहाँ पर मोस्टली जो है वो 720 पिक्सल वाला जो है वो यहाँ पर से शूट करता है सभी Monitor के लिए मेरे ख्याल से, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से इसे सिलेक्ट करते जाइए, जहाँ पर भी आपको नज़र आए अपने Monitor के अंदर वहाँ पर इसे आप सिलेक्ट कर ले और सेव कर ले, ठीक है।
तो अब दोस्तों आप जब भी TV on करेंगे तो ये आपके टीवी के अंदर कनेक्ट हो जाएगा और आपका जो सेटअप बॉक्स है वो अपने Monitor के अंदर दिखना शुरू हो जाएगा। तो अब यहाँ पर से आप देख सकते हैं कुछ भी करना चाहे, चैनल एडिट डिलीट वगैरह भी करना चाहे कर सकते हो। यहाँ पर ऑडियो वीडियो में जाकर फिर से अगर आप चेंज करना चाहे रेजोल्यूशन तो चेंज कर सकते हो। और दोस्तों अब बात आती है ऑडियो की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो पिक्चर तो यहाँ पर वीडियो तो चल गया, लेकिन ऑडियो जो है वो अभी तक नहीं आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर ऑडियो लाने के लिए क्या करना होगा वो भी मैं आपको सेटिंग बताता हूँ। सबसे पहले दोस्तों अगर आपके पास एक ऑक्स केबल है तो आप ब्लूटूथ स्पीकर का यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आपके पास एक होम थिएटर है तो डायरेक्ट आप उसको ऑडियो वीडियो की जो पिन होती है वो सेटअप बॉक्स के अंदर यहाँ पर लगा सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आप सभी को मालूम ही है कि सेटअप बॉक्स के अंदर हमें एक वीडियो की वीडियो आउट और दो ऑडियो आउट की पिनें मिल जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं रेड और वाइट वाला जो पिन है वो ऑडियो आउट के लिए है, यानी कि यहाँ से हम ऑडियो आउट ले सकते हैं। तो होम थिएटर की पिन आप यहाँ पर होम थिएटर से चला सकते हो, या फिर आपके पास अगर कोई स्पीकर है, ब्लूटूथ स्पीकर वगैरह है, तो आप वहाँ पर से आसान से चला सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ पर से अपना जो स्पीकर है ब्लूटूथ स्पीकर कनेक्ट करके दिखाता हूँ। तो अब यहाँ पर ये वाले जो ऑक्स केबल है वो मैं ब्लूटूथ के अंदर कनेक्ट कर लेता हूँ। तो जैसे कि हमने यहाँ पर कनेक्ट कर लिया, आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑक्स मोड पे आ गया है और यहाँ पर दोस्तों ऑडियो चल पड़ा है, आप देख सकते हो। तो ये है दोस्तों यहाँ पर ऑडियो और वीडियो एकदम ओके आ रहा है, तो ज़्यादा खर्चा नहीं होगा आपका। अगर आपके घर पर होम थिएटर है तो आप होम थिएटर का यूज़ कर सकते हो। और इसी तरह से दोस्तों आप अपने पुराने Monitor जो एल सी डी टी वी या फिर एल ई डी जो भी अपना Monitor पड़ा हुआ है उसको आप एक टीवी की तरह यूज़ कर सकते हो। और वहाँ यहाँ पर दोस्तों जो रेजोल्यूशन है वो वाकई में पिक्चर क्वालिटी बहुत ही बढ़िया आ रही है, लेकिन पता नहीं मैंने वीडियो शूटिंग के दौरान यहाँ पर आपको थोड़ा सा ये लग रहा होगा। बाकी एक्चुअल में दोस्तों अगर हम बात करें तो हम लोग जो टीवी देखते हैं सी आर टी टी वी, उससे तो यहाँ पर हंड्रेड टाइम जो रिजल्ट है उसका बेहतर है। तो इस तरह से दोस्तों आप भी अपने पुराने Monitor को यूज़ कर सकते हैं एज ए टीवी की तरह। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया हमारा ऑडियो और वीडियो एकदम ओके है। और बाकी दोस्तों अगर आपका जो भी सवाल है मुझे आप कमेंट ज़रूर से करना, ठीक है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, समझ में आया होगा। अगर इसके बाद भी अगर आपका कोई सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और बाकी दोस्तों ये वीडियो कैसा।